स्वागत है आप सभी का प्रकाश एकेडमी चैनल में। आज हम लेकर आए हैं आप सभी लोगों के लिए vitamins और उनके रासायनिक नाम्स की यूनिक वीडियो। यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। यदि चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पहला विटामिन है विटामिन ए। इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है। इसकी कमी से रतौंधी रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत गाजर, दूध, अंडा, फल हैं। अगला विटामिन vitamin B वन है। इसका रासायनिक नाम थायमिन है। इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत मूंगफली, आलू, सब्जियां हैं। अगला विटामिन vitamin B टू है। इसका रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन है। इसकी कमी से त्वचा फटना, आँख का रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत अंडा, दूध, हरी सब्जियां हैं। अगला विटामिन vitamin B थ्री है। इसका रासायनिक नाम पैंटोथेनिक अम्ल है। इसकी कमी से पैरों में जलन, बाल सफ़ेद होना रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत मांस, दूध, टमाटर, मूंगफली हैं। अगला विटामिन vitamin B फाइव है। इसका रासायनिक नाम निकोटिनेमाइड है या इसे नियासिन भी कहते हैं। इसकी कमी से मासिक विकार रोग होता है, जिसे पेलाग्रा भी कहते हैं। इसका मुख्य स्रोत मांस, मूंगफली, आलू है। अगला विटामिन vitamin B सिक्स है। इसका रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन है। इसकी कमी से एनीमिया, त्वचा रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत दूध, मांस, सब्जी है। अगला विटामिन vitamin B सेवन है। इसका दूसरा नाम विटामिन एच भी है। इसका रासायनिक नाम बायोटिन है। इसकी कमी से बालों का गिरना, चर्म रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत यीस्ट, गेहूं, अंडा है। अगला विटामिन vitamin B बारह है। इसका रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है। इसकी कमी से एनीमिया, पांडु रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत मांस, कलेजी, दूध है। अगला विटामिन विटामिन सी है। इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। इसकी कमी से स्कर्वी, मसूड़ों का फूलना रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत आंवला, नींबू, संतरा, नारंगी है। अगला विटामिन विटामिन डी है। इसका रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। इसकी कमी से रिकेट्स रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत सूर्य का प्रकाश, दूध, अंडा है। अगला विटामिन विटामिन ई है। इसका रासायनिक नाम टेकोफेरॉल है। इसकी कमी से जनन शक्ति का कम होना रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत हरी सब्जी, मक्खन, दूध है। अगला विटामिन विटामिन के है। इसका रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है।
इसकी कमी से रक्त का थक्का न बनने का रोग होता है। इसका मुख्य स्रोत टमाटर, हरी सब्जियां, दूध हैं। प्रिय दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।